आज हम बनाने वाले हैं गुथे हुए आटे का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। यहाँ पर हमने थोड़ा सा आटा गुथा हुआ बचा लिया था। यदि आपके पास गुथा हुआ आटा ना हो तो आप सादा आटा को लगा करके इस रेसिपी को बना करके तैयार कर सकते हैं। इसको हम साइड में रख देंगे। एक हमने कटोरी ले ली है। कटोरी में हम थोड़ा सा नमक डालेंगे और नमक डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा घी डाल देंगे। यहाँ पर हम देसी घी डालेंगे। देसी घी से इस सब, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। यदि आप रिफाइंड ऑयल डालना चाहते हैं तो आप इसमें रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं। हमें इतना घी डाल देना है इसमें कि जो हमारा नमक है अच्छे से घुल जाए। हमें नमक को इस तरीके से चलाते हुए अच्छे से घी के साथ में घोल लेना है। दोस्तों, ये यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो आप बिल्कुल भी ना भूलें। देखो, हमने घी और नमक को अच्छे से मिक्स कर दिया है और जो हमने आटा रखा था, आटे में हम थोड़ा सा हाथ में लेके अच्छे से लगा देंगे, क्योंकि अब रोटी के लिए आटा लगाते हैं तो ना आप उसमें कोई मोम लगाते हैं, ना तो आप उसमें कोई नमक डालते हैं। यदि आप रोटी बनाते समय इसमें नमक डालते हो तो आप अकेला घी ले लें। घी को अच्छे से हाथों से में ले कर के आटे में लगा लें। इस आटे में हमारा नमक नहीं डला था, इसलिए हमने नमक और घी को अच्छे से मिक्स कर दिया है। साथ में इसमें हमारा अच्छे से मोम भी लग जाएगा और इसमें नमक भी अच्छे से हो जाएगा। देखो, हमने अच्छे से इसको चिकना कर दिया है। मसल मसल के हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। हमारा सारे आटे में अच्छे से नमक हो चुका है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसको हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे। वैसे ही हमारा आटा अच्छे से फूला हुआ है, लेकिन हमने जब इसमें मोम और आटा लगाया था तो हम थोड़ी देर के लिए इसको और रख देंगे। पाँच मिनट के बाद अब हम इसकी छोटी छोटी सी लोइयाँ कट करेंगे। दोस्तों, आप मुझे एक बार बता दें कि आप हमारे वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं। हमें कमेंट करना तो आप बिल्कुल भी ना भूलें। ऐसे ही हम एकदम नई नई तरीके की रेसिपी लाते रहेंगे और हम सारी आटे की लोइयाँ तोड़ करके कट कर रख लेंगे। जिस साइज़ की आप इसकी लोई बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान देना है बहुत ज़्यादा बड़ी लोई नहीं बनानी है, क्योंकि जो आज का हम नाश्ता बना रहे हैं बिना ऑयल का बना करके तैयार करेंगे, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। हमने थोड़ा सा घी लगा लिया है। यदि आप सूखा आटा लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल ज़रा सा इसमें सूखा आटा लगाएं, नहीं तो आप घी या ऑयल ही लगा करके इसको अच्छे से बेलें। यदि आपको घी के बगैर बेल सकती है पूड़ी तो आप घी के बगैर भी पूड़ी बेल करके तैयार कर सकते हैं। अब जैसी पूड़ी हम बनाते हैं वैसे ही हम इसकी पूड़ी बना करके तैयार कर लेंगे। दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना तो आप बिल्कुल भी ना भूलें।
देखो इस तरीके से हम अच्छे से पूड़ी बेल करके तैयार कर लेंगे। ना हमने पूड़ी को बहुत ज़्यादा मोटा रखा है, ना ही हमने बहुत ज़्यादा पतला रखा है। मीडियम साइज़ की पूड़ी बना करके हम तैयार कर लेंगे। आज हम दो तरीके का नाश्ता बना करके तैयार करेंगे। यदि आपको पूड़ी ना बेलना हो तो आप दूसरे तरीके से भी इसको बना करके तैयार कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर एक दो पूड़ी बेल करके तैयार कर लेंगे और जो हमारा दूसरा वाला नाश्ता है उसको भी हम बना करके तैयार कर सकते हैं। इससे छोटी आप पूड़ी बनाना चाहते हैं तो आप इससे छोटी भी पूड़ी बना करके तैयार कर सकते हैं। एक तरीके का हमने नाश्ता बना करके तैयार कर लिया है और हमने दूसरी लोई ले ली है, उसको भी हमने इस तरीके से थोड़ा लंबा कर लिया है। इसके और हम बिल्कुल छोटी छोटी सी लोइयाँ कट करेंगे। दोस्तों यदि आपको गोल शेप में इसको बनाना चाहते हैं तो आप गोल शेप में भी छोटे छोटे से बना करके तैयार कर सकते हैं। तरीके से हम लंबाई में हथेली की मदद से लंबा कर लेंगे और चपटा कर लेंगे। ये हमारे दूसरे तरीके का नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। पहले के बूढ़े लोग इस तरीके से नाश्ता को बना करके तैयार कर सकते हैं। वो बिल्कुल भी ऑयल नहीं खाते थे, इनको पानी में बना करके तैयार करेंगे। ना तो आज हम इसमें कोई ऑयल डालेंगे, ना ही हम इसमें कोई मसाले डालेंगे। बिना ऑयल मसाले से हम इसको बना करके तैयार करेंगे। देखो हमने इतने सारे दूसरे तरीके का नाश्ता भी बना करके तैयार कर लिया है। आज हम दो तरीके का नाश्ता बना करके तैयार करेंगे। और गैस पर हमने थोड़ा सा पानी गर्म होने के लिए रख दिया था, यानी कि हमने एक लीटर पानी इसको अच्छे से गर्म होने के लिए रख दिया था। हमें पानी को इतना गर्म करना है कि हमारे पानी में अच्छे से बॉयल आने लगे और जो हमने नाश्ता बना करके रखा था उस नाश्ते को हम इस पानी में डाल देंगे। पानी में डालकर हम इनको थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। हमें इनको बिल्कुल भी नहीं चलाना है, नहीं तो जो हमारा नाश्ता है टूट जाएगा। जब थोड़ा सा पक जाएगा तो ये अपने आप ही तैर करके ऊपर आ जाएगा। जब ये ऊपर आ जाएगा तो हमें धीरे हाथों से इसको अच्छे से चला देना है। बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी से हमें इसको नहीं चलाना है, नहीं तो जो हमारा नाश्ता है टूट जाएगा। देखो हम इस तरीके से सारे नाश्ते को एक बार में ही डाल देंगे। एक बार में ही हमारा जो नाश्ता है पक करके तैयार होगा। यदि आप और ज़्यादा नाश्ता बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा और ज़्यादा पानी ले लें और ज़्यादा पानी में ही इसको पका करके तैयार कर लें। दोस्तों बहुत ही टेस्टी आज का जो नाश्ता है बन करके तैयार होगा। दो तीन मिनट हमने इनको अच्छे से पका लिया है, इनको हम धीरे से पलट लेंगे। देखो अपने आप ही तैर करके ऊपर आ चुका है और धीरे धीरे से हम इनको अच्छे से पका लेंगे। अब हम गैस को धीमा कर देंगे। थोड़ी देर हम धीमी गैस पर ही इनको अच्छे से पका लेंगे। अभी हमने इनको मीडियम गैस पर पकाया था तीन चार मिनट। अब हम इनको धीमी गैस पर ही इनको पका लेंगे और एक बार हम इनको चेक करेंगे, देखेंगे अंदर तक हमारा नाश्ता पका हुआ है। देखो अभी तो हल्का हल्का सा कच्चा दिख रहा है, इसलिए अभी हमें इनको कम से कम चार पाँच मिनट धीमी गैस पर पका लेना है। धीमी गैस पर जो हमारा नाश्ता है एकदम बिल्कुल अंदर तक सिक करके तैयार होगा। दोस्तों जो आज का हमारा नाश्ता है बहुत ही झटपट और बहुत ही हेल्दी बनने वाला है। इसे आप किसी को भी खिलाएं, सभी को बहुत ही पसंद आएगा। ना तो इसमें ऑयल है, ना ही किसी तरीके के मसाले हैं, फिर भी यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसको सिर्फ देसी घी डाल करके इसको खाया जाता है। देसी घी का तो बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है, इसलिए इसमें थोड़ा सा देसी घी डाल लें और देसी घी डाल करके इसको आप खाएं, खाने में मज़ा आ जाएगा। हमारा नाश्ता है छः सात मिनट में अच्छे से पक करके तैयार हो चुका है। इनको हम एक प्लेट में निकाल लें और गर्मा गर्म ही सर्व करें। गर्मा गर्म खाने में यह बहुत ही अच्छा लगता है। ठंडा हो जाता है तो ठंडा नाश्ता इतना अच्छा नहीं लगता है, इसलिए आप गर्मा गर्म ही इसको सर्व करके खाएं। खाने में बहुत ही मज़ा आएगा। सारा नाश्ता हमने निकाल करके तैयार कर लिया है। अब हम इसको सर्व करेंगे। सर्व करने के लिए हम दोबारा से इसमें थोड़ा सा घी डाल देंगे, यानी कि हमने छोटी चम्मच से एक चम्मच भर करके घी ले लिया है और सारे नाश्ता के ऊपर हम अच्छे से लगा देंगे। हमारा जमा हुआ घी था, इसलिए हमने गर्मा गर्म नाश्ते में डाल दिया है, तो हमारा घी अच्छे से पिघल चुका है। देखो हमने सारे नाश्ते में अच्छे से घी को लगा दिया है। दोस्तों मैं फिर से आपको एक बार याद दिला दूं, यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना तो आप बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। देखो हम इसको चीनी के साथ खाएंगे। चीनी के साथ खाने में इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यदि आप गुड़ के साथ खाना चाहते हैं तो गुड़ के साथ भी खा सकते हैं। और वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।